हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा रखते हैं अच्छा ही हो। अभी तक हम after effects में बहुत कुछ बेसिक्स एंड एडवांस लेवल पे सीख चुके हैं, जिसमें से हमने एक बेसिक एनिमेशन का क्लास भी कंडक्ट किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ मैं लिंक दे दूंगा, आप उसको देखिए। तो हमने ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखा और उसी ट्रांसफॉर्मेशन प्रॉपर्टीज़ में एक बहुत इंपॉर्टेंट है पोजीशन। तो कोई भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन को लेकर हम बहुत एडवांस लेवल में एनिमेशन कर सकते हैं। तो आज इस क्लास में हम पोजीशन को लेकर एडवांस एनिमेशन करेंगे, जहां पे हम एक बैकग्राउंड भी बना सकते हैं। तो हाय, मैं हूं आपका अमित सर और आप देख रहे हो digitalamitava चैनल। और इस चैनल पे मैं खास करके skill development like graphic designing, web development, motion graphics, video editing में हमारी ऑनलाइन रिलेटेड कंटेंट अपलोड करता रहूँगा। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा और आपसे हाथ जोड़ के विनती करूँगा कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि तभी आपको आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो हम उसी जगह से स्टार्ट करेंगे जिस जगह से हमने छोड़ा था। तो हम इसको पूरा डिलीट कर देते हैं सारा चीज़ें और एक न्यू कंपोजिशन लेंगे। मगर न्यू कंपोजिशन इस बार हम यहाँ पे नहीं बनाएंगे, हम इस बार बनाएंगे इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप को मिलाकर। तो चलिए देखते हैं। तो हम यहाँ पे एक न्यू फाइल लेते हैं सबसे पहले और उसी साइज में लेते हैं जो साइज में हमारा वहाँ पे है, ताकि हमें मदद मिल सके। और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इसको हम सेव कर देते हैं। सबसे पहले एक बैकग्राउंड लेयर लेंगे, ठीक है, और उसमें हम थोड़ा सा एक कलर देंगे ब्लू, और यहाँ पे थोड़ा सा इस तरीके का लाइट कलर देंगे और थोड़ा सा ग्रेडियंट कलर देंगे। ओके, जस्ट फॉर एक बैकग्राउंड के तौर पे इस तरीके। थोड़ा सा इसके कलर जो है और थोड़ा लाइट होना चाहिए। परफेक्ट, परफेक्ट हो गया। इसको हम नाम देंगे, इसको हम डिलीट कर देते हैं और इसको हम नाम देंगे वीजी यानी बैकग्राउंड। इसको हम सेव कर देते हैं हमारे उस पर्टिकुलर जगह पे, ग्राफिक्स पे, ठीक है। तो हम एनिमेटेड बैकग्राउंड इलस्ट्रेटर पे आ जाते हैं, हमारे पास एक न्यू कंपोजिशन लेते हैं और सिंपली सिंपली इसमें कुछ सेव नहीं करना है तो आप कोई भी फाइल साइज इसमें ले सकते हो। और विंडोज़ में जाके हम कुछ सिंबल्स यूज़ करेंगे। सिंबल्स में हम सिंबल लाइब्रेरी पे नेचर देखते हैं, ठीक है। तो नेचर पे हम इसको ले आते हैं, इसको ले आते हैं, सॉरी इसको ले आते हैं। थोड़ा सा एनिमेटेड बैकग्राउंड के तौर पे अगर हमें बनाना है तो हम देखते हैं क्या। बेसिकली हमें कुछ नहीं करना है, कंट्रोल सी यहाँ से कॉपी कीजिए, फोटोशॉप में जाइए और यहाँ पे पेस्ट कीजिए। आपको सिर्फ स्मार्ट ऑब्जेक्ट की तरह पेस्ट करना है, ऑटोमेटिकली एक न्यू लेयर पे बन जाएगा। इसको थोड़ा आप अपने हिसाब से सेट कीजिए, ठीक है, परफेक्ट। इस तरीके से ऑल्ट पकड़ के ड्रैग कीजिए तो आपको पूरा एक बन जाएगा। आप चाहे तो इसको बाद में कंट्रोल से मर्ज कर दीजिएगा, ताकि ये जो है, क्योंकि ये मुझे इंडिविजुअली चाहिए नहीं, तो हमें जो बैकग्राउंड बनाना है तो हम इस तरीके से इसको बना रहे हैं, करेक्ट। उसके बाद हम थोड़ा सा और ले आते हैं, ये वाले को कॉपी करते हैं, यहाँ पे जाके पेस्ट करते हैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट की तरह। इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, थोड़ा यहाँ पे देते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे छोटा करते हैं, और छोटा करने के बाद इसको थोड़ा सा ऑपोसिटी कम करते हैं, थोड़ा सा डेप्थ लाने के लिए ऑल्ट पकड़ के इसको और थोड़ा छोटा करते हैं ताकि ये हमें दिख जाए यहाँ पे, ठीक है। इसको ले आते हैं, इसको थोड़ा सा हम छोटा करते हैं, तो ये हमारा ये हो गया। इसको हम देते हैं, पूरा नाम दे देते हैं ग्रास फ्रंट, ओके। यहाँ पे नाम देना क्यों ज़रूरी है आगे जाके आपको पता चल जाएगा। ये जो है ये और मेरे ख्याल से ये, इन दोनों को हम थोड़ा सा और देते हैं और इसमें भी हम 50% इसको बैकग्राउंड दे देते हैं। तो हमारे पास ये है और ये है, तो ये इसको मर्ज कर देते हैं। इसको हम नाम दे देते हैं बिग ग्रास फ्रंट, और इन तीनों को हम मर्ज कर देते हैं।
Big grass back, perfect, save कर देते हैं। अब आ जाते हैं इलस्ट्रेटर पे, इसमें हम थोड़ा सा मछली ले आते हैं इस तरीके से, और सर यहाँ पे है, ठीक है। हमारे पास चार तरीके का मछली है, तो हम चलिए कोई बात नहीं, चारों को लेते जाते हैं, उसके बाद देखेंगे। यहाँ पे पेस्ट करते हैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट, फिर हम इसको कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं, सॉरी पेस्ट करते हैं, साइज वगैरह हम बाद में देख लेंगे। इसको कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं, और आखिरी में हमारे इसको कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं, पेस्ट करते हैं, करेक्ट। तो इसको हम यहाँ पे रखते हैं, ये वाले को यहाँ पे रखते हैं, इसको थोड़ा इससे बड़ा करते हैं, इसको हम यहाँ पे रखते हैं, इसको बिग करते हैं, और इसको हम थोड़ा सा इस साइड में रखते हैं। तो चारों का नाम दे देते हैं। ये हम देते हैं कलर फिश, ये कौन सा है, ये बिग फिश, ये कौन सा है, ये ऑरेंज फिश, ये कौन सा है, ये स्मॉल फिश। अच्छा परफेक्ट हो गया, सेव कर दिया। अब हम आते हैं after effects में। अब देखिए इसकी शानदार एक प्रॉपर्टीज जिसमें हम कंपोजिशन नहीं बनाएंगे, सीधा सीधा एनिमेटेड बैकग्राउंड को इंपोर्ट करेंगे। अब जब भी हम सबसे पहले यहाँ पे बेसिक इंपोर्ट करते हैं और इंपोर्ट करने के बाद वो पूछ रहा है कि एडिटेबल लेयर, ये हमें पता है, इसको हम ओके करते हैं। ये हमारे कंपोजिशन आया और ये सारा लेयर देखिए इसमें आ गया। कंपोजिशन पैनल को अगर हम ओपन करते हैं, देखिए क्योंकि हमने उसी साइज का लिया था तो हमने ये जो बैकग्राउंड बना था वो यहाँ पे आ गया और वो उसी नेम के साथ आ गया। तो ये आपको पता होना चाहिए कि हमने यहाँ पे नेम क्यों दिया। अगर इसमें अभी देखिए कि जैसे कि ये बिग फिश, इसकी हमने पोजीशन को पकड़ा, अब देखिए इसकी जो पोजीशन है वो इतने बड़े साइज में आ रहा है।
ठीक है, क्योंकि हमने एज ए जब इंपोर्ट किया था ना, तब एज ए फुटेज किया था, कंपोजिशन नहीं किया था, हमने सीधा सीधा इंपोर्ट कर दिया। तो जिसकी वजह से अगर हम इसको स्केल करेंगे ना तो ये इस तरीके से स्केल होगा और हम कभी भी इसके नीचे वाले लेयर को बिना लॉक के सिलेक्ट नहीं कर सकते। तो मोटा मोटा बात यह है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि इस तरीके से हमें कंपोजिशन को इंपोर्ट नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले इसको डिलीट करना है। डिलीट कर दिया, ये सारा चीज़ को डिलीट कर दिया, डिलीट कर दिया। अब हम इंपोर्ट करेंगे उसी एनिमेटेड, देखिए यहाँ पे इंपोर्ट एज फुटेज हुआ था। अब हम करेंगे import as retain layer size, जो कि कंपोजिशन है। आप कंपोजिशन भी कर सकते हो, मगर उसमें भी ये दिक्कतें आएंगे। तो हम करेंगे कंपोजिशन मगर रिटेन लेयर साइजेस। अब हम इंपोर्ट करेंगे, यहाँ पे जैसा है ऐसे ही रहने देंगे, कंपोजिशन को ऑन करेंगे और इसमें हम करेंगे फिट। अब हम अगर बिग फिश को पकड़ते हैं, देखिए इसकी साइज जो है वो उसी साइज में आया, ताकि इसको हम मूवमेंट करने में मदद मिले। ठीक है, अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसमें ओरिएंटेशन, बैकग्राउंड को लेकर कुछ नहीं करना है, इसको आ, बिल्कुल लॉक कर देना है। हमें इस बिग ग्रास से पीछे से और इसकी बीच में से थोड़ा सा डेप्थ क्रिएट करने के लिए चाहिए, तो हम क्या करेंगे, बिग जो ग्रास फ्रंट है ये हमारा ऊपर रहेगा, तो इसको हमने ऊपर रख दिया मछलियों के ऊपर, इसको भी हमने लॉक कर दिया। बिग ग्रास जो फ्रंट है ये भी हमारा फ्रंट ग्रास के ऊपर रहेगा, नहीं फ्रंट ग्रास के नीचे रहेगा, इसको भी हमने लॉक कर दिया। बिग ग्रास बैक को हमने लॉक कर दिया। अब अगर हम बिग फिश को पकड़ते हैं तो देखिए ये बिल्कुल इस तरीके से दिखेगा, ताकि थोड़ा सा इसमें डेप्थ नजर आए। क्लियर। इसकी जो कंपोजिशन लेंथ है वो उसी टाइमिंग में आएगा। अगर हम कंपोजिशन की लेंथ देखेंगे तो वो उसी टाइमिंग पे आएगा जो हमने लास्ट कंपोजिशन सेटिंग किया था। आप चाहो तो इसमें बाद में चेंज कर सकते हो। तो हमने 10 सेकेंड ही रखना है। तो जो जो चीज़ें हमें लॉक कर देना है उसको हमने लॉक कर दिया। बिग फिश को हमने देख लिया। अब हमें इसको बिल्कुल सीन से बाहर इस पोजीशन पे रखना है, पोजीशन पे एनिमेशन करना है, की फ्रेम देना है और सीधा सीधा पाँच सेकेंड पे इसको हम दे देना। तो देखते हैं कैसे आता है। अब हमें देखिए थोड़ा सा स्पीड इसमें दे रहे हैं, तो अगर हम इसमें मोशन ब्लर दे देंगे, मोशन ब्लर को ऑन कर देंगे तो थोड़ा सा इसमें आप चाहो तो इसको थोड़ा सा स्लो चाहिए तो इसको 10 सेकेंड तक खींच सकते हो ताकि ये थोड़ा सा दिख जाए। क्लियर। और इसी बिग फिश में थोड़ा सा और जान डालने के लिए आप क्या करो, <coughs> सॉरी एक मिनट, आपको पता है हमने पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप किया था। अब ये जो कलर फिश है इसकी पेरेंट हम कर देते हैं बिग फिश को, ठीक है। जैसे ही कर देंगे ना, अब देख देख रहे हो ये भी इसके साथ आपको एनिमेट होता हुआ दिख जाएगा, क्योंकि ये इसकी पोजीशन के को पीछे था और वो उसी फिश के साथ था। तो आप ऑरेंज फिश की जो पोजीशन है आप देखोगे कि इसमें कोई भी की फ्रेम नहीं, क्योंकि वो पेरेंट हमने चूज कर दिया इसलिए उसी के साथ वो हो रहा है। तो हमें ऑरेंज फिश को अगर मैनुअली करना है, सॉरी कलर फिश में देखेंगे तो पोजीशन पे आइए, यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं है, तो हम इस पर नन कर देते हैं, ठीक है, नहीं चाहिए। और फिर हमें क्या करना है, कलर फिश को एक प्री कंपोज बना देना है। Colour fish pre compose, pre comp, ठीक है, ओके कर दिया हमने। और कलर फिश हमारा जो है वो यहाँ पे जैसे जा रहा है जा रहा है, हम कलर फिश को डबल क्लिक करते हैं। एक गलती हो गया, मुझे कलर फिश को नहीं करना था, सॉरी, मुझे जो बिग फिश करना था ना, इस बिग फिश को प्री कंपोज करना था। और big fish pre compose, okay, big fish के अंदर इस तरीके से, ठीक है। इसको आप यहाँ पे स्केलिंग वगैरह छोटा बड़ा कर सकते हो और यहाँ पे इसकी इंडिविजुअली एनिमेशन आप कर सकते हो। इसको थोड़ा सा फिट करते हैं, परफेक्ट। अब इसमें दिक्कत ये आ रहा है कि इसकी जो साइजेस हैं वो साइजेस इसकी आ, मतलब अकॉर्डिंग टू फिश साइज आएगा। तो अगर हम इसको भी यहाँ पे स्केल करेंगे ना तो वो यहाँ पे भी आपको स्केल होता हुआ दिखेगा। देख रहे हो बिग फिश जो है वो बिग फिश नहीं रहा, वो क्योंकि छोटा बड़ा हो गया है। तो इसमें और एक फ़ायदा है कि आप इसी बिग फिश को एक कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर सकते हो और इसकी पोजीशन को जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट कर सकते हो इसकी पीछे से। अब अगर हम एनिमेटेड बैकग्राउंड पे आ जाते हैं, अब अगर हम देखोगे तो इसको आपको यहाँ पे दिख जाएगा। बिग फिश का पोजीशन, पोजीशन पे आते हैं, परफेक्ट। एक मिनट, इसकी पोजीशन पे चलते हैं, अच्छा उसको भी हमने क्या करना है, क्योंकि वो उस वहाँ से बाहर है ना तो इसको हमें यहाँ तक तो लाना ही है। अब हम देखते हैं, देख रहे हो दोनों फिश एक साथ मूव होता हुआ आपको दिखेगा। अब हम यहाँ पे आते हैं और इसके आगे हम एक सिंपली लिप्स लेते हैं। सॉरी वो मास्क हो गया, मास्किंग का क्लास हमने नहीं किया। हमें सिर्फ और सिर्फ एक शेप लेयर लेना है और इस शेप लेयर को स्ट्रोक ज़ीरो और फिल कलर वाइट, ठीक है, तो इसकी यहाँ पे करना है। सॉरी, इसमें शायद दो शेप लेयर हो चुका हो। थोड़ा सा इसमें आप पोजीशन, स्केल, एंकर पॉइंट, इस पॉइंट को लेकर हमें सिर्फ इसकी स्केलिंग को जो है वो बिल्कुल सेंटर करना है, नहीं तो फिर पोजीशन वगैरह पे सारा प्रॉब्लम करेगा। अब अगर हम स्केलिंग करते हैं, देख रहे हैं पोजीशन, ओपेसिटी थोड़ा सा कम, बस परफेक्ट। देखिए स्केल दो सेकेंड बाद यहाँ पे अब हम थोड़ा सा इसको एनिमेट करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे सिप पकड़ के आप पोजीशन भी कर सकते हो, इसको भी की फ्रेम देंगे और यहाँ पे आने के बाद ये थोड़ा ऊपर की तरफ जाएगा, थोड़ा स्केल इसकी बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद ये और ऊपर, ऊपर की तरफ जाएगा, स्केल इसकी थोड़ा और बढ़ेगा। यहाँ पे जाने के बाद इसके स्केल नहीं बढ़ेगा, ये और ऊपर की तरफ जाएगा और इसकी जो ओपेसिटी है शिफ्ट पकड़ के आप टी प्रेस कीजिए, ऑपोसिटी भी आ जाएगा। ऑपोसिटी भी इसकी थोड़ा सा कम होता हुआ धीरे धीरे ज़ीरो की तरफ चला जाएगा। थोड़ा ज़ीरो नहीं तो ज़ीरो की तरफ चला जाएगा। तो और एक की फ्रेम आप दे दो ताकि पहले से ही इसकी ऑपोसिटी जो है वो इस तरीके से है। अगर हम देखें तो इसकी जो ऑपोसिटी है वो यहाँ पे हंड्रेड, परफेक्ट, देख रहे हो। अब हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं, अब हम यहाँ पे देखते हैं क्या हो रहा है। बिल्कुल वो हमें क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि हमें यहाँ पे इसके एनिमेटेड जो है वो पाँच सेकंड में ही ख़त्म कर दिया है। तो हमें थोड़ा सा इसकी जो पोजीशन है और पकड़ के और थोड़ा सा इसको खींचना पड़ेगा ताकि यहाँ पे भी दिख जाए। हम एक काम करते हैं, इसकी जो इनिशियल पोजीशन है ना वो इसको यहीं पे रखते हैं। अब अब देख देख रहे हो, थोड़ा सा बबल्स टाइप का हमने बनाने की कोशिश किया हुआ है। और आप चाहो तो इसको भी, ये जो है इसको भी हम एक प्री कंपोज बना देते हैं बबल्स बोल के, और ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं, परफेक्ट। तो हम यहाँ पे आते हैं, एडिट पे चलते हैं, वो थोड़ा सा देख लेते हैं इसमें एक चीज़ अगर वो सा है कि फ्रेम असिस्टेंस नहीं, एक चीज़ मुझे ढूंढना पड़ेगा कहाँ पे है ये, ताकि मैं इसको लूप में चला सकूँ, नहीं तो फिर यहाँ पे मुझे दोबारा से एनिमेशन करना पड़ेगा। चलिए कोई बात नहीं, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, हमें सिर्फ बोलना इतना है कि हम इस तरीके से इसको एनिमेशन होता हुआ दिखेगा। और बबल्स में हम इसकी जो एनिमेशन है वो इस तरीके से यहाँ पे इसको कॉपी कीजिए, यहाँ पे जाके फिर से पेस्ट कीजिए, यहाँ पे जाके फिर से पेस्ट कीजिए और यहाँ पे जाने के बाद फिर से पेस्ट कीजिए। अब अगर हम यहाँ पे देखेंगे
ठीक है।
देख रहे हो ये रिवर्स हो रहा है, तो रिवर्स को नहीं करना है, तो रिवर्स को थोड़ा सा करने के लिए आपको ये जो रिवर्स आ रहा है ना, हाँ, इस पोजीशन पे इसकी जो ओपेसिटी है हंड्रेड, और इन दोनों को सिलेक्ट करके right click toggle hold keyframe कर दीजिए, क्योंकि इस पोजीशन के बाद सीधा सीधा इस पोजीशन पे दिखेगा। हमने टॉगल होल्ड की फ्रेम किया था ना, परफेक्ट। अब देखिए, देख रहे हैं, अब टॉगल होल्ड की फ्रेम पे, क्योंकि यहाँ पे भी एक टॉगल हो गया तो यहाँ पे दिखेगा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको कॉपी करके पेज अप पेज डाउन करके एक पेस्ट करेंगे और इसमें हम टॉगल को हटा देंगे, ठीक है, ताकि सेम पोजीशन यहाँ पे हमें कॉपी करना है और पेज डाउन करना है, पेस्ट करना है और इतना सा पार्ट को ऑन पर करके क्लिक कर दीजिए या फिर टॉगल होल्ड की फ्रेम कर दीजिए। समझ में आया? कॉपी, पेज डाउन से नेक्स्ट फ्रेम पेस्ट, और हमें सिर्फ इतना सा पोजीशन को टॉगल होल्ड की फ्रेम कर देना है। एनिमेटेड बैकग्राउंड पे आइए, देखिए अभी क्लियर, हमने एक बबल्स भी तैयार कर दिया। इसमें हमारा कौन सा कौन सा चीज़ काम, आ, काम आया, हमारा प्री कंपोजिशन काम आया, टॉगल होल्ड के काम आया, ये सारा सब कुछ हम देख चुके हैं। इसी तरीके से आप चाहें तो इसका एनिमेशन, इसका एनिमेशन, इसका एनिमेशन इंडिविजुअली आप कर सकते हो। जैसे कि हमारा कलर फिश है, हम और एक आ, ये कर देते हैं, बिग फिश हमारा हो गया कलर फिश। कलर फिश की पोजीशन पे आते हैं, इस इसको हम सीधा सीधा यहाँ पे एक मिनट, कलर फिश लॉक है नहीं लॉक, धीरे धीरे, अच्छा ये एंकर तो इसको बंद कर देते हैं, पोजीशन ले लेते हैं। अब देखिए इसको यहाँ पे रखते हैं हम इस पोजीशन पे, सॉरी की फ्रेम ऐड करना भूल जाते हैं हम। ये थोड़ा सा इसको हम फास्ट करेंगे। ये इस पोजीशन पे आया, अब इस पोजीशन पे आने के बाद इसको फ्लिप करना है कि वापस घूम के आए। हमने फ्लिप करने के लिए क्या बोला था, सिर्फ पकड़ के इस प्रेस कीजिए कि माइनस हंड्रेड कर देना है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे एक स्केल करना है और इसमें माइनस हंड्रेड कर देना है।
और पेज अप करके एक की फ्रेम और ऐड करना है और उसमें ये हंड्रेड ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए इस पोजीशन पे आया, इस पोजीशन पे आने के बाद तीन सेकंड पे ये यहाँ पे आएगा। यहाँ पे नोटिस कीजिए कि इसकी चेहरा भी नीचे की तरफ हो गया, क्यों? क्योंकि इसके हाइट में भी हमने माइनस लगा दिया हुआ है, ठीक है। तो हमें उसको ठीक करना है। तो हमें क्या करना है, हमें इसकी जो इसको यहाँ पे रखिए फ़िलहाल, और इसकी जो इस पोजीशन पे आपने बनाया ना, इस पोजीशन पे हमें इसको हटाइए और ये हंड्रेड ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए तो हम इसको बंद करते हैं और प्ले करते हैं। देखिए ये थोड़ा फास्ट जा रहा है, देख रहे हैं, थोड़ा सा फास्ट। तो इसको भी हम मोशन ब्लर ऑन कर देते हैं और ताकि ये थोड़ा सा दिख जाए। परफेक्ट। थोड़ा सा हम इसको ऑन पकड़ के खींचते हैं ताकि थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और ये इस तरीके से इसमें भी आप बबल्स वगैरह बना सकते हो। इसको हमने सेव कर दिया, ठीक है, ओरिएंट पाथ में। क्लियर। इसको हम किस तरीके से करेंगे, हमने इलस्ट्रेटर पे देखा था, ठीक है ना। हमारा ये पोजीशन पे ये वाला पाथ, इसको कॉपी कर लेते हैं। उसी पाथ को हम अब जो चाहे ऑरेंज फिश के साथ इसको हम यहाँ पे रखते हैं। पोजीशन पे हमने पाथ को पेस्ट कर दिया, ठीक है। सॉरी, ये इस पोजीशन पे हो गया, हमें स्टार्टिंग पोजीशन पे लेना है और पेस्ट कर देना है, ठीक है। ऑल पकड़ के इसको थोड़ा सा ड्रैग कर देते हैं ताकि ये इवेनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और इसकी जो आखिरी पोजीशन है वो देखिए इस तरीके से। अब देखिए कि ये पाथ ओरिएंटेड नहीं है, तो हमें क्या करना है, लेयर पे जाना है, ट्रांसफॉर्मेशन पे ओरिएंट पाथ करना है, ओरिएंट पाथ करना है, ओके। जैसे ही ओरिएंट पाथ करेंगे ये यहाँ आ गया। इसकी रोटेशन पे, सॉरी रोटेशन पे इसको थोड़ा सा पाथ के मूवमेंट पे कर देना है, करेक्ट, परफेक्ट। इसको फिट कर दीजिए। इसके देखिए, सॉरी रोटेशन अभी हुआ नहीं है ठीक ठाक, परफेक्ट। अब देखिए सॉरी, यहाँ पे आए, ये भी हमारा काम हो गया, ये हमारा हो गया। इसको थोड़ा फिट कर देते हैं, परफेक्ट। थोड़ा सा ये ज़्यादा हो रहा है तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो आपने जिग जग बनाया था इसको थोड़ा कम ज़्यादा आप कर सकते हो, तो ये इस तरीके से हो जाएगा, सिंपल। अब एक आखिरी चीज़ इंपोर्ट करते हैं हम motion graphics के अंदर साउंड और इंपोर्ट, इसको सीधा सीधा नीचे वाली लेयर पे रखते हैं फिर से, क्योंकि हमारे बार बार एक ही गलती। परफेक्ट। अब हम थोड़ा सा इसकी साउंड को आपको सुनाते हैं। एक सिंपल एनिमेटेड बैकग्राउंड तैयार हो गया, जिसकी आधे से ज़्यादा काम हमने इलस्ट्रेटर फोटोशॉप से किया, और जो पोजीशन की एडवांस एनिमेशन है वो हमने after effects में किया। छोटे मछली को हमने कुछ नहीं किया, वो आप मुझे लगता है कि वो आप कर लोगे। तो इसमें हमने कौन सा कौन सा चीज़ इनकॉर्पोरेट किया आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे आने के बाद मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा ड्रैग कर देते हैं क्योंकि साउंड है नहीं इसमें, तो ये क्योंकि इतना ही साउंड इसके अंदर है, तो हम अगर यहाँ तक ही रखते हैं हमारी वर्क एरिया को, तो हम इस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या क्या चीज़ें सीखा, आप मुझे कमेंट करके बताइए कि यहाँ पे हमने कौन सा कौन सा चीज़ को अप्लाई किया। बेसिकली इसमें हमने पोजीशन की advance animation, orient to path, आपकी टॉगल होल्ड की फ्रेम, प्री कंपोजिशन, ये सारा चीज़ें और साउंड लेयर को किस तरीके से हम कर सकते हैं। इस पर हमने लूप में चला दिया ताकि ये चीज़ आपकी लूप में हो जाए और आप ये चीज़ें बेसिक से सीख चुके हैं। तो यहाँ पे हमने जो भी चीज़ें सीखा उसको एक सिंपल एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाया और आप चाहे इसको और एग्जाम्पल पे अप्लाई कर सकते हैं। तो होप इस क्लास से आपको सही में वैल्यू मिला होगा। आप इस क्लास को अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए ताकि आगे की क्लास में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। इस क्लास में सही में वैल्यू मिला है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्रिप्शन किए बिना मत जाइए। अब बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि तभी आपको फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। मैं नीचे एक लिंक दे रहा हूँ, इस लिंक पे जाइए, आप एक डिटेल्स फिलअप करके एक ई बुक्स डाउनलोड कर सकते हो, जिसके थ्रू आपको पता चल सकता है कि आपके पास एक बेसिक ग्राफिक Designing स्किल हो तो आप कितने तरीके के करियर परस्यू कर सकते हो अपार्ट फ्रॉम फ्रीलांसिंग। तो thank you very much, thank you for watching this video. मिलते हैं एक नए क्लास में, नए वीडियो में, नए क्लास के साथ। तब तक के लिए गुड नाइट, गुड बाय, जय हिंद।